तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चले जाते हैं CapCut का जो एप्लीकेशन है उसको, और उसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। हम लोग यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं और न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हम लोग एक मीडिया को इंपोर्ट कर लेते हैं। अब जैसे आप लोग यहाँ से इंपोर्ट कर लीजिएगा, आपके पास नीचे ढेर सारा इफेक्ट देखने को मिल रहा होगा। तो सबसे लास्ट में एक आपको दिख रहा होगा इफेक्ट, तो उसको हम लोग क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ वीडियो इफेक्ट, और इसको देखिए यहाँ करने के बाद यहाँ पर बता रहा नो इंटरनेट कनेक्शन। आप कितना भी ट्राई कर ले, लेकिन यहाँ पे no internet connection, connect to the internet and try again करके ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से हम लोग बैक चले जाएंगे और बैक जाने के बाद हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। अब जैसे आप लोग प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिएगा, आपको यहाँ पे सर्च करना है सुपर वीपीएन। अब सुपर वीपीएन का जो ये एप्लीकेशन है, इसको आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। जब तक से ये इंस्टॉल होता है तब तक से आप लोग मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इसको आपको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, इसको आपको डोंट शो अगेन पे क्लिक कर लेना है। और इतना करने के बाद यहाँ super VPN best premium VPN जो है ये आपका कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। कुछ ऐड वगैरह आएगा तो यहाँ से मुझे इसको बैक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। जैसे आप लोग कनेक्ट पे यहाँ क्लिक कीजिएगा, आपको नीचे में एक पॉपअप आएगा कनेक्शन रिक्वेस्ट का, आपको यहाँ से ओके कर लेना है और कुछ ही सेकंड में आपका जो वीपीएन है ये आपका नेट से जो वो कनेक्ट हो जाएगा। अब जैसे ही इसको कनेक्ट होने में जितना टाइम लगेगा, तो देखिए यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है। नीचे हम लोग अगर स्क्रॉल डाउन करते हैं तो ये बैकग्राउंड में मेरा रनिंग हो रहा है सुपर वीपीएन ऑटो सिलेक्टेड, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हम लोग बैक चले जाते हैं फिर से, और यहाँ पे हम लोग फिर से आ जाते हैं CapCut का जो मेरा एप्लीकेशन है उसमें। और यहाँ से फिर से हम लोग अगर इफेक्ट में जाते हैं और इफेक्ट में जाने के बाद वीडियो इफेक्ट में अगर जाते हैं तो यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं कि मेरा अब जो इफेक्ट है वो मेरा यहाँ से आना शुरू हो चुका है और आपका जो नो इंटरनेट कनेक्शन का जो इशू था वो आपका रिजॉल्व हो चुका है। गाइज ये एक बेस्ट प्रोसेस है। अगर आपको भी इस तरह का कुछ दिक्कत आ रही है जिसमें लिखा आ रहा नो इंटरनेट कनेक्शन CapCut का एप्लीकेशन में, तो आप लोग इस तरह से इस एप्लीकेशन में जाके ये प्रोसेस को करके आप लोग भी इससे छुटकारा पा सकते हैं। वीडियो दोस्तों अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ। अभी तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।